ये दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Jester info पे। तो दोस्तों, आज का वीडियो बेस्ड होने वाला है क्रिप्टो मार्केट से रिलेटेड। जिस तरीके से क्रिप्टो मार्केट ने आज एक हैवी डाउनफॉल हमें दिया है और bitcoin और अदर क्रिप्टो करेंसीज की बात करें तो काफ़ी हैवी डाउनफॉल हुआ है। और हम देखेंगे कि मार्केट का नेक्स्ट मूवमेंट मतलब नेक्स्ट सपोर्ट एंड लेवल और रेसिस्टेंट लेवल वो कैसा होने वाला है। तो आज का वीडियो इसी पर बेस्ड होने वाला है। सो बिना किसी देरी के चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों, ये है कॉइन मार्केट कैप का, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ढेर सारे जो क्रिप्टो करेंसीज हैं उनका परफॉर्मेंस कैसा रहा है पिछले 24 घंटे में और पिछले सात दिन में। तो आप देख सकते हो किस तरीके से बीटीसी का जो मार्केट है वो 24 घंटे में कम से कम 9 परसेंट से ज़्यादा डाउन हो गया था। अब थोड़ा थोड़ा अप आ रहा है। और यहाँ पर इथेरियम की बात करें तो ये 12 परसेंट से भी नीचे जा चुका था और कार्डानो अपने थ्री डॉलर तक को टच करने ही वाला था, बट यहाँ पर आप देख सकते हो अभी ये two point four zero dollar पर ट्रेड कर रहा है और 15 से लेके 18 परसेंट तक इसने डाउनफॉल ले लिया था पिछले 24 आवर में। ओके, तो ये तो है एक ओवरव्यू पूरे क्रिप्टो मार्केट का। और अब हम थोड़ा बहुत डिटेल में बात करने वाले हैं। आप यहाँ पर देख सकते हो कि BINANCE ने तो लगभग 20 परसेंट तक का इसने डाउनफॉल दे दिया था और ये अपने 500 तक कुछ टच करने में था ही, बट जिस तरीके से मार्केट ने डाउनफॉल लिया तो अधिकतर क्रिप्टो करेंसी का जो वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा नीचे चला गया। उससे पहले हम बात करते हैं एक, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फियर एंड ग्रीड का इंडेक्स चार्ट। ये हमें एक ओवरव्यू दे देता है कि मार्केट का सेंटिमेंट्स वगैरह कैसा है, बायर्स और सेलर्स किस तरीके से लड़ रहे हैं। आज की बात करें तो देखिए एक्सट्रीम ग्रीड है और इसका प्रभाव हमें देखने को मिल चुका है। मार्केट इसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा डाउन चला गया और कल भी था काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम ग्रीड ही था। और लास्ट वीक देखें तो मतलब लास्ट मंथ से मार्केट में काफ़ी ज़्यादा ग्रीडी मूवमेंट हमें देखने को मिल रहे हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा बायर्स एक्टिव हैं। ओके, तो अब हम थोड़ा बहुत चल जाते हैं टेक्निकल एनालिसिस की तरफ। तो सबसे पहले हम bitcoin के बारे में बात करेंगे। आप देख सकते हो bitcoin, यहाँ पर देखिए मैंने एम एस सी डी जो मेरा फेवरेट है उसका मैंने यूज़ किया है एंड सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस का यूज़ किया है। तो अभी आप देख सकते हो रात के अभी बज रहे हैं बारह, साढ़े बारह बज रहे हैं। ओके, और मैंने मार्केट पर नज़र बनाए रखा था लगभग रात के नौ, साढ़े नौ बजे से, और देखिए कहाँ से कहाँ तक मार्केट डाउन चला गया। तो लास्ट टाइम जो आज है आठ तारीख हो गया ना, कल तो सात सितंबर था और पाँच, साढ़े पाँच बजे तक, सुबह के साढ़े पाँच बजे तक मार्केट का काफ़ी अच्छा खासा मूवमेंट रहा, अप, अप साइड में रहा। एंड देन उसके बाद जिस तरीके से मार्केट यहाँ पे डाउन एंड डाउन, मतलब काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा डाउन तक जा चुका है। इवन आप देख सकते हो आपको जो ये शेडो दिख रहा है, ये शेडो लगभग फोर्टी थ्री थाउजेंड तक को टच कर चुका था, इस लेवल तक को ये टच कर चुका था। यहाँ आपको शायद दिख रहा होगा फोर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास तक प्राइस मूवमेंट नीचे जा चुका था।
53 को तो उसने पूरा टच नहीं किया, बट आप देख सकते हो कि इसका जो एक हाईएस्ट पीक लेवल था पिछले 24 घंटे में वो लगभग 53 के आसपास ही है। हम बात करेंगे 52,850, ओके 52, और वहाँ से लेके मार्केट सीधा चला गया एकदम 43, मतलब लगभग 10 टू 15 परसेंट तक का इसने डाउनफॉल दे ही दिया। बट ये शेडो की अगर हम बात ना करें तो इसने अपनी क्लोजिंग जो दी है वो लगभग 46 के आसपास दिया है, 46,000, और अभी ये करंट में ट्रेड कर रहा है 47,000 डॉलर के आसपास। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना हैवी डाउनफॉल रहा bitcoin का। और bitcoin ही नहीं, अदर crypto करेंसीज में कुछ कुछ crypto करेंसीज तो 20 परसेंट तक का डाउनफॉल दे चुके हैं। जैसे कि डॉट एंड बी एन बी की बात करें तो उसने 15 परसेंट अभी शो कर रहा है, और टी आर एक्स भी लगभग 20 और डॉजी कॉइन भी ट्वेंटी परसेंट तक डाउनफॉल जा चुके हैं। सो अगर हम बात करें अभी करंट में मार्केट किस तरीके से परफॉर्मेंस कर रहा है तो आप देख सकते हो कि मैंने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ऑलरेडी यहाँ पर दे ही दिए थे। मुझे लगा था कि ये थोड़ा सा रिट्रेसमेंट लेके इस लेवल को जो है 51,549 का, इस इससे एक सपोर्ट लेगा एंड मार्केट फिर अप जाएगा। बट जैसा मैंने आपको बताया यहाँ पे फियर एंड ग्रीड का चार्ट हमें बता रहा है कि एक्सट्रीम ग्रीड पर है मार्केट, तो काफ़ी लोग यहाँ पर डर गए थे, इसलिए उन्होंने सेल कर दिया और अच्छी खासी सेलिंग करी। और लगभग अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि लगभग जो एक दो सितंबर में 47,000 के आसपास जो bitcoin का प्राइस का था वो है, और अगर हम बात करें करंट में तो वो भी 47 के आसपास ही है। तो मतलब 2 सितंबर को जहाँ पर bitcoin का प्राइस था, 7 सितंबर 8 सितंबर को भी bitcoin का प्राइस वहीं पे है। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है अगर मार्केट यहाँ से अप मूवमेंट जाता है तो। तो एक अच्छा खासा डीप है, तो बायर्स यहाँ पर चाहे तो अच्छी खासी बाइंग करके अपना प्रॉफिट अगले कुछ दिनों में बुक कर सकते हैं। सिंस जो crypto से रिलेटेड न्यूज़ वगैरह है वो काफ़ी पॉजिटिव ही आ रहे हैं, कोई कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं है जो हमें ये बताए कि आगे आने वाला जो टाइम है वो bitcoin या अदर crypto करेंसीज के लिए एक डाउनफॉल साबित हो सकता है। बस ये एक छोटा सा एक काफ़ी ज़्यादा मार्केट अप चला गया था तो लोगों को लगा कि यार काफ़ी ज़्यादा बाइंग मूवमेंट है तो मे बी अब हमें प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। और प्रॉफिट जैसे उन लोगों ने बुक किया उसके बाद देखिए कितना हैवी मार्केट डाउन चला गया। कम से कम देख सकते हो यहाँ से लेके यहाँ तक बहुत अच्छा खासा मतलब सेलिंग चली और लोगों ने प्रॉफिट बुक करा। एंड अगर आपने या फिर जो भी अदर इन्वेस्टर्स या ट्रेडर्स हैं उन्होंने अगर पिछला डिप मिस किया होगा तो ये डिप उनके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। ये एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी के हाँ तरह हम देख सकते हैं। एंड मार्केट बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है यहाँ पर। आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो ये वाला लेवल काफ़ी ज़्यादा हम कह सकते हैं कि गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जिस तरीके से अगर हम एम के बारे में बात करें तो अभी ये जो ब्लू लाइन है इसने रेड लाइन को डाउन साइड में काफ़ी नीचे तक धकेल दिया है। एंड जो पिछले जो डाउन मूवमेंट हम देख सकते हैं वो लगभग अगर हम इस लेवल के बारे में बात करें तो ये 280 है एंड इस, इससे पिछले का जो लेवल है वो है 424। तो और अभी का जो लेवल है वो उससे भी कहीं ज़्यादा नीचे चला जा चुका है। आप इस बार को देख सकते हो माइनस फाइव थर्टी फाइव, तो ये काफ़ी ज़्यादा डाउन है। और अगर हम बात करें सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस के बारे में तो आप यहाँ पे देखो, ये जो मैंने ये ये वाला जो एरिया ड्रॉ किया है, पिछले दो से तीन बार इसने इसी लेवल को एज अ सपोर्ट की तरह यहाँ पर माना है। यहाँ पर देख सकते हो आप 26 अगस्त एंड then एक सितंबर और आज है 8 सितंबर, और यहाँ से ही इसी लेवल के आसपास से ही हमें एक छोटा सा ग्रीन कैंडल भी देखने को मिल रहा है। यहाँ पर देखिए, ये देखिए, ये छोटा सा ग्रीन कैंडल, ये हमें थोड़ा सा एक सहानुभूति दे रहा है कि मे बी मार्केट यहाँ से एक अच्छा खासा अप मूवमेंट लेने वाला है। और अगर नहीं भी लेता है तो मार्केट कितना ही नीचे जाएगा, इस लेवल के नीचे तो मार्केट नहीं जाने वाला जो है 43 के आसपास। अगर हम वेट करना भी चाहे तो हम कर सकते हैं, बट मुझे नहीं लगता कि मार्केट अब थोड़ा बहुत डाउन जा सकता है, बिकॉज मार्केट काफ़ी ज़्यादा डाउन जा चुका है और लोगों को अब लगने लगा है कि मार्केट काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा डाउन जा चुका है और हमें अब इसमें थोड़ा बहुत बाई करना चाहिए। और अगर आपको फिर भी रुकना है तो कल सुबह तक आप रुक सकते हो। कल सुबह में एक कंफर्मेशन वाला कैंडल स्टिक बार बन जाएगा, कैंडल स्टिक पैटर्न बन जाएगा एक कंफर्मेशन वाला, जिससे हम कंफर्म हो जाएंगे कि मार्केट डाउन जाएगा या अप जाएगा। तो गाइस अब वेट करते हैं कल सुबह के लिए। और अगर फिर भी किन्हीं को ये डिप मिस नहीं करना है तो आप चाहो तो यहाँ पर एक तरह से ट्रेड ले सकते हो। ये ये वाला जो लेवल है फोर्टी सेवन थाउजेंड वाला। ओके सो गाइस ये था आज का मेरा technical analysis and support and resistance के बारे में आपको बता दूँ तो हमारे पास अभी तो सिर्फ और सिर्फ ख़रीदना है एंड उसके बाद हम बात करेंगे मार्केट ने जिस तरीके से फोर्टी सॉरी फोर्टी नहीं फिफ्टी थ्री थाउजेंड तक का एक टारगेट फिक्स किया था, दोबारा से मार्केट उसी लेवल की ओर ग्रो करेगा आने वाले टाइम में और बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। ओके तो डरने की कोई बात नहीं है, आप चाहो तो इस डिप को एज अ अपॉर्चुनिटी की तरह यूज़ कर सकते हो। तो गाइस ये था आज का टेक्निकल एनालिसिस bitcoin के ऊपर और same process other crypto currencies में भी होने ही वाली हैं, तो आप वहाँ पर भी आजमा सकते हो अपने ट्रेड्स को। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, तो इस वीडियो को लाइक कर देना, साथ ही मेरे चैनल Jester इन्फो को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल का आइकन दबा देना। तो अच्छे से ट्रेड करो। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.